हेलो दोस्तों नमस्कार मैं प्रतिभा पांडे शागत करती हूँ आपके अपने योटूब चैनल इस्टोरी जोन प्रतिभा में हूँ तो दोस्तों आज हम आपके लिए लाए हैं मादूर्गा की आठ मुख सक्तियां कौन होती हैं क्या आप माता दुर्गा की आठ सक्तियों के बारे में जानते हैं अगर नहीं जानते हैं तो हमारे वीडियो में लाश्ट तक बने रही है और हम आपको बताने जा रहे हैं माता दुर्गा की आठ मुख सक्तियां वैसे तो माता दुर्गा की शक्ति की कोई शीमा नहीं किन्तु देवी भागवद में उनकी मुख आठ सक्तियों के बारे में बताये गया है जो स्वेम परंपिता ब्रह्मा द्वारा वांडित है माता की आठ हुजाएं उनकी इनी आठ सक्तियों का प्रतीक है भगवाण विश्रो की भात इमा दुर्गा भी शवी शोला कलाउं से प्रतो है पहला है सरीर बल अर्थार्थ शारेरी कत्वा बाहुबल इसके विशे में बताने की कोई और श्यक्ता नहीं है कि माता का बाहुबल कितना था इनका प्रकार्ट स्वें त्रदेवों की शम्मिलित सक्ति से हुआ हो उनकी सक्ति की भला क्या सीमा अपने पावबॉल से माता ने महिशाशू चंड मुंड रक्त वीच एंसुम निशू महा सक्ति साली दैतियों का बद किया द्रोम लोचन के साथ हजार दू धूर्ष योधाओं की शेना को तो माता ने केवल अपने एक खुंकार से भज्म कर दिया था और दूसरा है बिद्याबाद माता शुरशति की भात इमा दूर्गा भी समस्त बिद्याओं की अधिश्टात्री हैं बिद्या अर्थ संसाल में जो भी क्यान है वो माता में ही शमाहित है और उनी से उनका संचार समस्त जगत में होता है जितने प्रदार के भी दैविये शक्तियाओं और सिध्धियाओं वे शभी माता दूर्गा की अधिश्रा है चतुरबल जहां सक्ति की शीमा शमापत होती वहां से बुद्ध की श्रीमा आरंब होती है बुद्ध के बल पर बड़े से बड़े योधाओं को परास्त किया जा सकता है बिद्या की भाथ ही माधुर्गा पुद्ध का मूल भीवी है माता ने चंड मुंड को अपने बुद्धी बल से ही वापस बेजा जिसके बाद हुए बड़ी सेना लेकर आये और उन सब का माता की हाथों हाश हुआ यानि नश्ट हुआ धन बन मा धुर्गा धन की देवी लच्मी का ही भी रूप है धन को बेर तो श्वेम माता के परम भगत है शंचार का समस्त ऐश्वर मातों को भी शुशो भी थै जब भी मा की किरपा अपने भगतों पर होती है तो वे उन्हें धन धान से प्रपोन कर देती है संसार का भला ऐसे कौन से अस्त्र संस्त्र हैं जिनका ग्यान मादुर्गा को नहीं है तब त्रिदेवों से माता का प्रकाट कुआ तो त्रिदेवों के आयूदों के इशास साथ सभी देवी देवताओं ने अपने अपने आयूद भी माता को दिये इससे मादुर्गा संसार से दिश्टों का नास कर सके संसार के चितनी भी शक्तियां और दिव्यास्त्र हैं उनका ग्यान माता को हो और शौरिबल शक्ति जब अपनी अधिक्तम सीमा पर पहुँच जाती है तो शौरिबल में पणित हो जाती है मादुर्गा भी शक्ति की पराकाष्ट है युद्चेर में माता के तेज और सौर की संता किसी और से नहीं की जा ज़ती माबारसे युद्चेर एक दिन पहले श्री किष्ण नियर्जुन को माता का अशिरवात पुदान करने को कहा था ताकि उनकी बिजे में कोई शंका न रह जाए श्वेम महादेव की पुत्र और देवों के शेनपती इशकंद भी युद्चेर पूर्व मादुर्गा की अरादना करते थे और सात्वा है मनोबल शब्धिशोर और साज्टनों को मन ही नियंतरित कर सकता है मनोबल का आर्थ है कि अपने सबी इन रियों द्वारा और नियंतर रखते हुए बाह माया के प्रभाव से अचूता रहना माश्वेम माया की जन्नी है विश अंशार की माया का उन पर किस प्रकार प्रभाव पढ़ सकता है मादुर्गा का मनोबल समस्त जगत की चेतना का मोल स्रोत है और सबसे लाज्ट है आठवा धर्म बल धर्म ही जगत का आधार है जगत में जो कुछ भी हो रहा है धर्म की रच्छा हेत ही हो रहा है जितने भी अवतार है उनका मुखुदेश धर्म की रच्छा ही है माता का प्रकाट भी संशार से असरों का नाज कर धर्म की रच्छा करने हेथ ही हुआ है उन्होंने धरा के दुष्टों से सोन कर छेन होते हुए धर्म में पुनह प्राणों का संचार किया तो दोस्तों दूसरी कहानी हम आपके लिए लाएं है या जानकारी पांडों का पुनर जर्म महा पुराणों के अत्रिक्त अन्य पुराणों की पुराण मृत्ता पर यदा कदा प्रश्ण उपते ही हैं किन्त उसमें से जो भी पुराण सबसे अधिक शंशे का केंद रहा है वो है भविश्य पुराण दोस्तों ऐसी मान दिता है कि शमे के शाथ इसी पुराण में सबसे अधिक मिलावट की गई यही कारण है कि इस पुराण में लिखा हुआ कितना सत्य है और कितना अशाती ये ठीक ठीक किशी को नहीं बता किन्त इसी भविश्य पुराण के अंसार एक कथा आती है जो बहुत ही रोचक है ये कथा है पांडों के पुनर्व जन्म के बिशे में आला कि महाभारत के अंसार इदिके 36 वर्सों के प्रश्यात पांडो द्रोपती सहिस्वर्ग चली गया थी किन्त भविश पुराण के अंसार उनका पुनर्व जन्म हुआ था इसका वरणन भविश पुराण के प्रतिशर्ग पर्व के तीश्रे खंड के पहले अध्याय में दिया गया है तो आईए इसके बिशे में कुछ जानते हैं जब महाभारत युद्शमाथ हुआ तो श्री कृष्ण भगवान रुद की इस्तुति की जिस कारण वे अपने एक अंस के रूप में पांडों के सिविर की रच्छा करने आए उधर उन्हें की एक अन्स अश्व थामा जब किरपा चार्या और कृत वर्मा के शात्मा आक्र कि इस्तुत से प्रिशन होके महादेव की उस अंश ने उन्हें द्वार के अंदर जाने की आग्या दे दी उन्होंने अश्व थामा को एक दिप दल्वार भी दी जिसका प्रियोग कर उसने किरपा चार और प्रत वर्मा के शात्मिल कर बचीवी पांडों शेना का नास कर द किया और जब पांडों को इसके बारे में पता चला तो उन्होंने अध्यानवंश महादेव की उसका उप्तर डाई ठहराया रोध में वे अपनी मर्यादा भोल गए और अपने दिपिशास्त्रों से महादेव के उसी रूप से युद्ध करने लगें किन्द उनके सभी अस् सभी श्रीकिष्ण के प्रिये हो और उनकी किरपा भी तुम्हें प्राप्त है इसलिए मैं तुम्हें छमा करता हूं हन्यता तुम सभी वद के योग हो इस जन में तो तुम्हें वासदेव ने तो बचा लिया किन्त अपने इस अफ्रात का दंड तुम्हें अगले जन में प प्रगठ हुए तब श्रीकिष्ण ने उनसे प्रातना करते हुए का कि है बोलीना पांडो ने अग्यानता में बहुत बड़ा अफ्राद किया किन्त मेरी प्रातना है कि आप पांडो के अस्तसस तुनें लोटा दे और उन्हें अपने श्राप से मुक्त कर दें या सुनकर मह आदेव ने कहा ही वासदीव आपके ही कारण सभी पांडों की रच्छा हुई है आपने स्वेम अन्रोद किया है इसी कारण मैं इनके अस्तसर लोटाता हूं कि इन्ट मेरा श्राप बिफल नहीं हो सकता किन्तु चुकि यह सभी अदने भक्त हैं इसलिए मैं इन्हें वर्दान देता हों कि अगले जन्म में जन्म लेकर अपने जीवन के पाप मुन्नों को भोग कर दिए मुख्त हो जाएंगे और अपनी इच्छांसार उत्तम लोगों को प्राप्त करेंगे ऐसा कहकर उन्हें पांडों के सभी आयुद ने लोटा दिए यह देखकर स्रीकुष्ण पां प्रफल को प्राप्त नहीं कर सकते हैं अता मेरी इच्छा है कि आप भी इनके मार्ग दर्शन के लिए आगला जन्म लें यह सुनकर श्रीकृष्ण प्रशन होते हैं महादेव आपकी इच्छा आवच्छी पूर्ण होगी मैं भी इनके साथ ठकले चनम में अपने अंस के र पूत्राच नामक राजा के पूत्र बनकर पैदा हुए और उनका नाम बलखान मलखान हुआ बाद में वे श्रीष नगर के राजा बने और भीम अगले जनम में वाराणसी के राजा वीरण के रूप में जन्दे और अरजुन परिलोक नामक राजा के पुत्र के रूप में जन्मे जिनका नाम था ब्रह्मानन नकुल कन्यकुजी के राजा रत्न भान के पुत्र के रूप में जन्मे जिनका नाम था लच्छमर और सहदेवने अगले जन्मे भीम सिंग नामक राजा के पुत्र दैवीशीक के रूप पे जन्मे श्रेकिषन योग मायदवारा निर्मित महावती नगर में राजा देश राज के पुत्र के रूप में जन्मे उदल यानी उदैशीक नाम से प्रशिद हुए उनकी माता भी द के अंसे से जन्मे श्वयम बैकुंठ आहलाद के नाम से उत्रित हुई और श्रीकिष्ण के गुरु बने उज्यद में श्रीकिष्ण ने सरी पांडों की शाहता से अग्डिवस में उत्मन हाताताई राजाओं का नास किया और ध्रिश्ट राग अजय मेरू हजमेन नगर के राजा प्रतिवी राज के रूप में जन्मी और द्रोबदी प्रतिवी राज की पुत्री बेला के नाम से जन्मी और करने नी तारग नाम की दानवे राजा के रूप में जन्मी इस पिकार सभी पांडों और श्रीकिष्ण अगले जन्म में अपने कर्मों को भोग कर अपन और हो सके तो अपने दोस्तों में भी शेयर करिए गार लाश्ट में बिलाइकन दवाना बिलकुल मत भूलिएगा आपके इस तरह के बिलाइकन दवाने से और कमेंट करने से हमारा प्रोशाहन बढ़ता रहता है और हमारी कहानियों कर नोटिफिकेशन आप तक जाता रहता है तरनिवाद दोस्तों प्रोश्यल् में बिल्गेशन से आपके रहता है और हमारी करने से का रहता है अच चन्यत्तों प्रोशिके असे प्रोश्या में बिलाइकन दा चाहताए है और है व Boris